गड़वा की महलाएं और बेटियां आत्म निर्भर बन रही हैं रगवर जरकार की पहल से महलाएं ब्यूटीशिन का कोर्स कर रही हैं खास बात यह है कि सरकार की ओर से उन्हें मदद भी मिल रही है सुन्दर सम्रिध्ध और निव जारखन का जो सपना सियम रगवर दास ने देखा है वो साकार होता दिखाई दे रहा है गढवा के शहरी और ग्रामीन इलाकों की महलाएं मुख्यमंत्री के सपनों को साकार कर रही हैं साथ ही साथ खुद भी हुनर्मंद होकर आत्म निर्भर बन रही हैं ये लोग ब्यूटीशियन का कोर्स कर अपने जीवन को और दूसरे के चेहरों को सवारने में लगी है पहले ये महलाएं अपने घरों की चार दीवारी में रहती थी लेकिन जब से सीम रगवर दास ने इसकेल जारखन बनाने की दिशा में काम करना शुरू किया तब से ये लोग अपने भविश्य को आकार देने में लग गए हैं इनको ट्रेंड करने वाले भी इनके लगन के कायल हैं गाव में ब्यूटिशियन बहुत कम है पारलर ना के बराबर है उन्हों को प्रॉबलम होती है जब सजना होता है दुलहन बनना होता है उन्हों को शहर भागना पड़ता है इसलिए आर्सेटी ने सोचा कि गाव से दूर दूर से लड़कियों को लाकर के परसीचन दिया जाए ताकि वो लोग अपने गाव में अपने लोगों को ब्यूटिशियन के बारे में नौलेज दे सके और दुलहन को अच्छे से तयार कर सके ताकि उन्हों को परिशानी ना इन महिलाओं को ट्रेंड करने में रखवर सरकार की तरफ से भी मदद दी जा रही है इसके पहले यहां पर जो लोग दिया जा था तो उसमें टकनीकी कदना इथी लोग देने के लिए उनके पर सिक्षन जरूरी है बगर पर सिक्षन के बैंक लोन नी जयता था इस संसान के खुल जाने के बाद जो ग्रामी दुरोजगार है उनको हम प्रस्रिक्षन दे करके उनको इस लाइक बनाते हैं कि वो बैंक से लोल ले और स्वरजगार करके अपने पैरों पे खाड़ा हो सके महिलाए सशक्त और आत निर्वर हो रही है और ये सब कुछ हो रहा है रगवर सरकार की पहल से बिर रिपोर्ट जी मीडिया